दोस्तों इस बरसात के सीजन में फूल गोबी की नरसरी में काफी ज़्यादा समस्यें देखी जाती हैं और कई बार तो हमारी लापरवाही की वज़े से ये समस्यें काफी ज़्यादा बढ़ जाती हैं और इस वज़े से आपकी जो फूल गोबी की नरसरी है वो 70-80-90% तक भ खराब हो जाती है यानि कि देखते ही देखते चंद घंटों में आपकी जो पूरी क्यारी है वो बरबाद हो जाती है आज शाम को आप देख रहे हैं आपकी नरसरी ठीक ठाक नजर आ रही है लेकिन अगली शुबह अगर आप देखेंगे तो पूरी जमीन पर आपको लेटी मिलेगी आपकी नर्सरी इस तरह की समस्य काफी ज्यादा आती हैं और ये समस्य बर्शात के दिनों में सबसे ज्यादा देखी जाती Aaah हलांकी इस वीडियो में बात में सिर्भ फूलगोबी की नर्सरी करूंगा लेकिन आपने चाहे किसी बी तरह की समस्य आपको देखने को नहीं मिलेगी नरसरी को डालना और उसको अच्छी तरह से तयार करना इस मोसम में काफी ज़्यादा मुश्किल है ज्यादातर किसान भाई सब्जियों की खेती करते हैं और जो नरसरी वाली सब्जियां हुगाते हैं वो इस सीजन में सिर्फ न कर दिया अगर नरसरी प्लांटेशन के लाइक नहीं है नरसरी अगर आपकी ज़्यादा वीक है कमजोर है उसी नरसरी को अगर आपने प्लोट में ट्रास्पर कर दिया तो उसके बाद में आपका प्लोट भी डाउन नहीं रहेगा मतलब आपकी जो फसल है वो लाष्ट तक आपको डाउन नहीं देखने को मिलेगी और इसके चलते उत्पादन जो है आपका वो काफी ज़्यादा डाउन रह जाता है और यह जो समझ से आती है इस समय पे ये फूल गोबी की नरसरी में सबसे ज़्यादा देखी जाती है और उसके बाद में टमाटर की नरसरी में भी कफी ज़्यादा देखी जाती है मिर्ची बैंगर इन में देखी जाती है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं देखी जाती है सबसे ज़्यादा फूल गोबी में देखा जाता है तो आपने भी अगर फूल गोबी की नर्सरी लगा रखी है या नर्सरी डालने वाले हैं तो आज का ये वीडियो पूरा देख लेना उसके बाद में नर्सरी से संबंदित कोई भी सिकाईत आपकी नहीं रहेगी पर सही जानकारियों के साथ आपको मिलते रहें नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुरेस और आप देख रहे हैं खेद किसान जहनजनों तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करेंगे कुछ किसान बाइ कमेंट कर रहे थे कि ग्रोथ के लिए हमें क्या-क्या डालना चीए तो सुरू करते हैं कि सबसे पहले जब आप नर्सरी डाल रहे हो तो सबसे पहला इस टेप आपको लेना है कि जब भी आप nursery डालने बरसात के सीजन में खास तोर पर तो bed पे ही आपको nursery डालनी है जमीन पर flat surface पे बिल्कुल भी आपको nursery नहीं डालनी है और इस सीजन में क्यारी में तो भूलकर भी आपको nursery नहीं डालनी है तो bed तैयार कर लीजिए bed की चोड़ाई तीन फिट से ज्यादा नहीं होनी चीए तीन या साड़े तीन फिट मैक्सिमिम इतनी रखे और उंचाई जो है bed की वो एक से डेड फिट रखे ताकि बारिश की वज़े से जल भराव जैसी समझ से आपकी nursery में ना हो चोड़ाई तीन फिट से ज्यादा इसलिए नहीं रखनी है क्योंकि बाद में खर्पतवार वगरा निकालने के लिए या nursery का रख रखाव करने में आपको दिकते आ सकते हैं इसलिए bed की जो चोड़ाई है वो साड़े तीन या तीन फिट रखे और लंबाई आप अपने जगए के हिसाब से देख सकता है लंबाई आप कितनी पर रख सकते हैं 10-15-20 फिट तक रख सकता हैं कोई दिकत नहीं जितनी आपके पास आपका जो green set net है उस हिसाब से आप रख सकते हैं जो भी चीज़े आपको डालनी है नरसरी डालते समय आप डाल देंगे तो उसके सबसे अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे बाद में अगर आप डालेंगे तो उनके ना तो अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे और सडीवी गोबर की खाद, अगर आपके पास सडीवी गोबर की खाद है, तो सडीवी गोबर की खाद डाल दीजिए, दो से तीन परात, या अगर आपके पास वर्मी कमपोस्ट है, तो वर्मी कमपोस्ट डाल दीजिए, वो भी सिमित मातरा में डालनी है, गोबर की खाद भ फंगी साइड की बात करें तो फंगी साइड आप अभी डाल दीजिएगा, सबसे अच्छे रिजल्ट में लेंगे, तो इस फंगी साइड में आप मैंकोजेब ले सकते हैं, 70% या 70% में, वो ले लिजिए, एक के आप इसमें आप जो डोज की बात करें, तो लगवग 20-30 ग्र जो भी आप नर्सरी डाल रहे हैं, उसके बीज डाल देने हैं, उसके बाद में, कुछ किसान बाई जो है, नर्सरी मतलब 8-10 दिन की होती है, तब भी मतलब बिना किसी वज़े से इसमें फंगी साइड वगरा का इस्तेमाल करते रहते हैं, जब तक कोई समझ से आपको देख आपको बशायना हीं है, बरसात का पानी बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए, इसके लिए आप प्लास्टिक तिरपाल का इस्तेमाल कर सकते हैं, और कल मैंने एक वीडियो में बताये भी था, कि प्लास्टिक तिरपाल अगर आपड़ दाल रहे हैं, तो 24 गंटे आपको ड्ल लेटना ही है खराब होनी आपकी नरसरी तो इसके लिए आपको क्या करना है चाया 24 गंटे आपको नहीं रखनी है जब बारिश हो तो आपको प्लास्टिक का तिरपाल इस्तेमाल करना है अदरवाइज नहीं करना है इस तरह का अगर मोसम है धूप वगरा नहीं निकल रही है तो किसी भी तरह का तिरपाल आपको नहीं डालना चाहिए क्योंकि धूप तो वैसे नहीं निकल रही है बारिश हो तो आपको डालना है नहीं वरना नहीं डालना है कुछ किसान भाई गरिन सैड नेट का इस्तेमाल करते हैं तो वह भी इस मोसम में तभी डालना है जब काफ कि भी तरह का तिरपाल या green sad net या plastic का तिरपाल आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो बेवज़ा आपको डालके नहीं रखना है जैस जितना हो सके उतना आपको नरसरी को खुला रखना है ताकि धूप और हवा लगती रहेगी तो बेवज़ा आपकी जो नरसरी है वो हाइट नहीं बढ़ जाती है इससे भी fungus का जनम और ज्यादा होता मतलब fungus का अटेक और ज्यादा आपको देखने को मिलेगा तो इस तरह के समस्य है तिरपाल की वज़े से काफी ज्यादा आते हैं तो जितना हो सके हवा और प्रकास आपकी नरसरी को लगना चीए फिर भी अगर इस तरह क की समस्य आ जाती है तो कारबंडाजीम और मेन को जे 12 और 63% में UPL का जो साफ हाता है सबसे बेस्ट है उसका आप इस प्रे निकाल दीजिए वह आप निकाल दीजिए यह स्टेप आपको लेने है फिर भी अगर आपकी नरसरी 15 से 20 दिन के वस्था में आ जाती है फिर अगर आपको किसी तरह का रोग वगरा दिखता है उस स्टेज में अगर आपकी नरसरी है बारिश वगरा ज्यादा हो गई और कुछ प्लांट में अगर इस तरह की समस्य आपको देखने को मिल रही है तो आप कोपर ऑक्सी कलोराइड का इस्तेमाल कर सकते हैं 20 गराम परती 15 लिट दूसरा क्या होता है किसान भाई काफी ज़्यादा कमेंट करते हैं कि हमारी नरसरी जो है वो ग्रोथ नहीं कर रही है तो मैंने आपको बता दिया था कि जो भी आपने डालना था वो आपको जो है आपकी नरसरी जब आप डाल रहे हैं अभी अगर आप डाल देंगे तो रि में PGR का इस्तेमाल कर सकते हैं भाई आप नर्सरी का प्लांटेशन हो जाए आपकी जो नर्सरी है वो प्लोट में चली जाए और जाड़े चलना उसमें सुरू हो जाए मतलब वाइट रूर्स जब बननी सुरू हो जाती है इस्टेम सीधा खड़ा होना सुरू हो जाए उसके ले सकते हैं लेकिन नर्सरी में को इस तरह के इस्तेम नहीं ल transf variety नहीं के साबसे दुबारा propose कर लिजिएगा calcium नाइटरेट की बात कर रहा हूँ, चिलिटरेड कैल्सियम जो माइक्रो नूटरेंट आता है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो कैल्सियम नाइटरेट आता है, एक गराम परती 15 लिटर, यानि कि 15 लिटर के अगर आपका इस्प्रेय टैंक है, तो 15 गराम उसमें डाल उसके 8-10 मिनिट बाद में पानी का इस्प्रेय निकाल देंगे, तो पत्तों के उपर जो आपका कैल्सियम नाइटरेट वगरा आपने जो भी डाला है, पत्तों के उपर ने ठहरना चाहिए, और जमीन पे वो चला जाएगा, तो जड़ों में मतलब ज्यादा काम करेगा, ज अच्छा आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, और बाकी किसी भी तरह के माइक्रो नूट्रेंट्स और पीजियर वगरा का आपको इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ कैल्सियम नाइटरेट बताईगी खुरा का आप डाल देजिए, बाकी नर्सरी में इस तरह की समस्य से आ रही है, उसके लिए भी फंगी साइड मैंने आपको बता दिया है, तिरपाल का जो मैंने आपको बताया है, उसका विशेश तोर से आपको ध्यान देना है, जब बारिसो तब ही डालना है, सबसे ज़्यादा जो समझ से आती है किसान भाईयों की इसी तिरपाल की कर देगी, इस तरह की धूप तो आप नहीं पड़ेगी, मोसम जो है, अब नर्सरी के या आपकी फूल गोबी की जो है, एकदम अनुकूल हो चुका है, जब तक बारिसो तब तक आपको नर्सरी को बारिस से जितना मतलब आप बचाएंगे, उतना ही अच्छा रहेगा, यह अगर आप लेंगे, तो आपकी चाहिए फूल गोबी की नर्सरी हो, चाहिए टमाटर की नर्सरी हो, किसी भी तरह की नर्सरी हो, कोई भी समस्य आपको नर्सरी में देखने को नहीं मिलेगी, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में ने टोपिक के तब तक के लिए जैहिन वन्दे मात